सो, आज इस वीडियो में हम samsung की प्री इंस्टॉल्ड ऐप के one U I five point zero version के बारे में बात करेंगे कि आप अपने स्मार्टफोन की ये जो प्री इंस्टॉल्ड ऐप है जो samsung के हर एक स्मार्टफोन में आपको मिल जाती है, जैसे कैलेंडर, calculator, samsung notes, इस तरह की कुछ एप्लीकेशंस है जिनमें आपको one U I five point zero के वर्जन को कैसे इंस्टॉल करना है इसके बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। चाहे आपका स्मार्टफोन वन ui 4.0 या फिर one ui 4.1 android 12 पर ही रन कर रहा है, उसके बाद भी आप इन ऐप्स के one ui 5.0 version को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए, अगर आपके स्मार्टफोन में one ui 5.0 का अपडेट आ चुका है तो भी आपको इन सारी ऐप्स को सेपरेटली अपडेट करना होगा। ये one ui 5.0 update के साथ में अपडेट्स नहीं होगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं samsung के one ui 5 के अपडेट में भी यहाँ पर क्लियरली मेंशन है कि इन सारी ऐप्स को आपको अलग से अपडेट करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास है A fifty two S five G smartphone और इस स्मार्टफोन में अभी तक one U I five point zero update नहीं आया है। लेकिन यहाँ पर आप samsung नोट ऐप देखिए, ये जो ऐप है ये One ui 5 की ऐप है, मतलब इसमें जो वर्जन है वो one U I five point zero compatible version है। तो आप भी अपने samsung के स्मार्टफोन की इन प्री इंस्टॉल्ड ऐप को अपडेट करके One ui 5 version को अपने फोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। सो उसके लिए आपको यहाँ पर जाना है गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद में यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको आ जाना है अपडेट्स में। अपडेट्स में आने के बाद में यहाँ पर आपको samsung की कुछ प्री इंस्टॉल्ड ऐप देखने को मिल जाएगी सबसे ऊपर, और, और बाकी की नीचे जो ऐप्स देखने को मिलेगी वो आपको अलग से थर्ड पार्टी ऐप्स देखने को मिलेंगी जिसमें अपडेट्स अवेलेबल होगा जो आपने अपने फोन में इंस्टॉल की हुई है। तो यहाँ पर मैंने samsung notes को अपडेट कर लिया है, देख सकते हैं इसका, इसके आइकन का कलर भी जो है वो थोड़ा सा डार्क हो गया है। उसके अलावा यहाँ पर, अ, कैल-, calculator का भी जो आइकन है वो भी चेंज हो चुका है। तो ये री-, रीडिजाइन तो नहीं हुआ है, लेकिन इसका जो कलर है वो थोड़ा सा शार्प हो चुका है। उसके अलावा यहाँ पर कैलेंडर को भी मैंने अपडेट कर लिया था, लेकिन अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ samsung music की ऐप को अपडेट करने के बाद में, क्योंकि यहाँ पर अगर आप जाएंगे samsung music की ऐप में तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं क्लियरली व्हाट्स न्यू में मेंशन है कि enhance widget layout support T O S one U I five, मतलब ये ऐप जो है वो One ui 5 के वर्जन को भी सपोर्ट करेगी। जैसे अगर आप इसे विजेट्स वगैरह में यूज करना चाहेंगे तो आप इसे इजीली यूज कर पाएंगे। उसके अलावा यहाँ पर चलिए, अ, जल्दी से करते हैं इस ऐप को अपडेट। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटरफेस भी यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से चेंज देखने को मिलता है। तो यहाँ से इसको करना है अपडेट। इस ऐप का आइकन जो है वो चेंज होता है या नहीं, तो अपडेट जो है वो स्टार्ट हो गया है। ओनली थर्टीन एम बी का अपडेट है और इंस्टॉल हो रहा है। और मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए अभी जो इसका आइकन है वो कुछ इस तरह का है, और ये अगर चेंज होना होगा तो इंस्टॉल होते ही तुरंत ये चेंज हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं इसका आइकन जो है वो चेंज होता है या नहीं। तो इसको करते हैं ओपन। ओपन करने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका इंटरफेस जो है वो कंप्लीटली चेंज हो चुका है। तो इस तरह से ये अब One ui 5 वाला वर्जन आ चुका है। इसका एनिमेशन भी कंप्लीटली चेंज हो चुका है। देख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का एनिमेशन इफेक्ट्स देखने को मिल जाएगा। तो एनिमेशन में भी आपको यहाँ पर थोड़ा सा इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाएगा। तो ये कुछ इस तरह से आप samsung की प्री इंस्टॉल्ड ऐप को यहाँ से अपडेट करके और अपने फ़ोन में One ui 5 compatible apps को इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके अलावा अगर बात करते हैं यहाँ पर दूसरी ऐप्स के बारे में, तो दूसरी ऐप्स मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ, तो मैंने इन्हें अपडेट नहीं किया हुआ है। आप अपने यूजेस के अकॉर्डिंग यहाँ से ऐप को अपडेट कर सकते हैं, जिससे कि आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको आइकन में भी कुछ चेंजेस देखने को मिल जाएंगे और साथ में आपको इन ऐप्स में भी कुछ माइनर से इंप्रूवमेंट्स देखने को मिल जाएंगे। सो यही सब कुछ है इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे भी इसी तरह की interesting, informative and useful videos के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाली वीडियोस आप मिस नहीं करेंगे। सो मैं मिलता हूं आपसे अगली किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.